नमस्कार, आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 की धारा टू जे एक के तहत किसी भी कार्यालय या किसी भी कोर्ट में अपने अभिलेख या किसी भी केस से संबंधित अभिलेख की जांच कर सकते हैं। इसकी जानकारी आज हम लोग प्राप्त करेंगे। मैंने DCLR Court के कार्यालय में एक आवेदन देकर कुछ <clears throat> अभिलेख से संबंधित जांच करने का एक आवेदन दिया था। आप लोग ये देख लें, ये है आवेदन। इस प्रकार ही भरेंगे, आप लोग लगातार देखते रहेंगे। और वहाँ से जो मुझे आदेश प्राप्त हुआ था कि आप फलाने डेट में आप आके अभिलेख की जांच कर सकते हैं, ये वहाँ का आदेश है। इसलिए आप लोग भी इसका लाभ ले सकते हैं या किसी भी कार्यालय या किसी भी कोर्ट से आप आवेदन देकर किसी भी अभिलेख की जांच कर सकते हैं। चलिए आज हम लोग अब जानेंगे कि हम लोग प्रपत्र को कैसे भरेंगे। इसके लिए सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत आप लोग देखेंगे। लगातार आप लोग इसे पूरा बिना स्किप किए हुए देखेंगे। ये है हमारा प्रपत्र का। जैसे मैंने भूमि सुधार उपसमाहर्ता या DCLR के कार्यालय, कोर्ट कार्यालय में मैंने ये आवेदन दिया था। ये नाम लिख दे देंगे, अपना पूरा पता लिखेंगे और जो भी आप जिस भी अभिलेख के बारे में जानकारी चाहते हैं, सूचना चाहते हैं, वहाँ इसका वर्णन करेंगे। जैसे मैंने यहाँ दिया था कि दिनांक एक दो दो हज़ार इक्कीस से अट्ठाईस सात दो हज़ार इक्कीस के बीच नामांतरण अपीलवाद संख्या के कितने अभिलेख पे आदेश पारित हो गया है। दूसरा मैंने पूछा था आदेश पारित किए गए अभिलेख की मैं सूचना के अधिकार अधिनियम की धारा टू जे एक के तहत जांच करना चाहता हूं। तीसरा, मुझे तिथि, समय एवं स्थान निश्चित कर बताएं जब मैं आकर इसका जांच कर सकूं। इस दस्तावेज के निरीक्षण के बाद यदि मुझे किसी दस्तावेजों की प्रति की आवश्यकता होगी तो सूचना के अधिकार के कानून के तहत निर्धारित फीस लेकर प्रतियां उपलब्ध कराएं। इसी प्रकार आप लोग जो भी जांच करना चाहते हैं या प्रतियां ले, लेना चाहते हैं उसके लिए आप लोग धारा टू जे फर्स्ट के तहत जांच कर सकते हैं। इसी प्रकार भर देंगे और यह पोस्टल ऑर्डर दस रुपये का फ़ी लगता है, ये फ़ी दे देंगे। उसके बाद आप लोग अपना हस्ताक्षर, पूरा पता यहाँ अपना जिस ज़िले से संबंधित है वहाँ दिनांक दे देंगे। इसमें ध्यान देने की बात है कि आपको दस रुपये जो फी डालेंगे, इसमें आप एक घंटे तक आप निःशुल्क जांच कर सकते हैं। एक घंटे के बाद यदि आपको जांच की आवश्यकता होगी करने की तो उसे लिए अलग से शुल्क आपको लगेगा। जैसे मैंने ये आवेदन लगाया था, जिसमें देखिए आप लोग वहाँ के लोक सूचना पदाधिकारी सह भूमि सुधार उप समाहर्ता DCLR द्वारा मुझे आदेश प्राप्त हुआ था कि आप फलाने दिन आके कर सकते हैं। जैसे आ, यहाँ उन्होंने कहा आप सूचना के अधिकार अधिनियम की धारा टू जे फर्स्ट के तहत आदेश पारित किए गए अभिलेख के निरीक्षण हेतु समय, तिथि और स्थान निश्चित करने का अनुरोध किया है। तो अभिलेख के निरीक्षण हेतु दिनांक एक नौ दो हज़ार इक्कीस समय दस तीस पूर्वाह्न स्थान कार्यालय कक्ष भूमि सुधार उप समाहर्ता किशनगंज निर्धारित किया जाता है। आप उक्त निर्धारित तिथि, समय व स्थान पर पहुंचकर अभिलेख का निरीक्षण कर सकते हैं। पहले एक घंटे के लिए कोई फी दे नहीं है, उसके बाद प्रति घंटे निरीक्षण के लिए पाँच रुपये के दर से शुल्क अदा करना होगा। ये उनका आया था मुझे, मैंने इसका उपयोग किया, आप लोग भी इसका उपयोग करें। यह धारा टू जे वन के तहत किसी भी कार्यालय, किसी भी कोर्ट के कार्यालय में जाके आप किसी भी अभिलेख का निरीक्षण कर सकते हैं। इसका उपयोग अवश्य करें। जो चैनल पहली बार देख रहे हैं उन्हें वो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करें, जिससे प्रत्येक जनता को इसकी जानकारी हो सके और वो उसका लाभ ले सकें। जय हिंद।